हेलो एवरीवन, आज हम देखेंगे कि विंटर के संडे रूटीन में मैं क्या क्या करती हूँ। तो फुल वीक काम करने के बाद हमें एक संडे ही तो मिलता है जिसमें हम सेल्फ केयर कर सकते हैं। क्या आप भी मेरी तरह हैं जिनका विंटर्स में स्कैल्प बहुत ही ज़्यादा ड्राई हो जाता है? तो संडे मॉर्निंग में मैं लगाती हूँ hair pack to make my scalp soft and hair strong. तो उसके लिए मैं बालों को अच्छे से कोम कर लेती हूँ। तो बालों में अच्छी तरह से कोम करने के बाद हम बनाएंगे हेयर मास्क। उसके लिए एक बाउल में एक बनाना को अच्छे से मैश कर लेंगे, उसमें चार चम्मच शहद और करीबन एक कप दही डालेंगे और फिर इसे अच्छे से नींबू का रस डालकर तो इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लें और बालों में अच्छे से सभी जगह पर इसे अप्लाई कर लें। बनाना और हनी बालों को नरिश करेगा और दही हेयर को स्ट्रॉन्ग करने के साथ साथ हेयर ग्रोथ और बालों के ग्रोथ के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। नींबू एंटीबैक्टीरियल होता है जो कि डैंड्रफ को खत्म करेगा। टिप्स को तो बिल्कुल भी ना भूलें। इसे एक घंटे तक के लिए ऐसे ही छोड़ दें। मेरा दूसरा स्टेप है फेशियल हेयर को रिमूव करना। तो फेशियल हेयर रिमूव करने के लिए हम सबसे पहले स्किन को प्रेप करेंगे। तो उसके लिए मैं यहाँ पर लेती हूँ थोड़ा सा घी। तो मुझे घी अप्लाई करना बहुत ही ज़्यादा पसंद है क्योंकि ये स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है और डी टैन में भी बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है। तो घी को पूरे अच्छी तरह से फेस पर अप्लाई करने के बाद मैं रेजर लूँगी और फेशियल रेजर की मदद से अच्छे से पूरे स्किन के हेयर को रिमूव कर लेना है। तो फेशियल हेयर रिमूव करते करते मैं अपने आईब्रोज़ को भी इसी तरह से शेप में कर लेती हूँ। मुझे आईब्रो शेप में करना फेशियल हेयर रेजर से बहुत ही ज़्यादा पसंद है। ये एक तरह का नेचुरल लुक देता है। तो winter Sunday skin care routine का मेरा नेक्स्ट स्टेप है फेस मास्क। फेस मास्क हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो फेस मास्क बनाने के लिए मैं यूज़ करूँगी एक चम्मच बेसन, एक चम्मच हल्दी, एक चम्मच हनी और एक चम्मच दही। इसे अच्छे से मिक्स करना है और मिक्स करने के बाद इसे फेस पर अच्छे से हम अप्लाई कर लेंगे। सूख जाने के बाद अब है shower time. Shower with cold water. गर्म पानी से हमारे बॉडी के सारे पोर्सेज ओपन हो जाते हैं, जिसकी वजह से ये स्किन के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता। तो इसके बाद मैं कर लेती हूँ बॉडी हेयर रिमूव। तो विंटर स्किन केयर रूटीन का नेक्स्ट स्टेप है बॉडी हेयर रिमूव करना। मैं यहाँ पर वीनस का स्नैप यूज़ कर रही हूँ जो कि बहुत ही अच्छे से सारे हेयर्स को रिमूव कर देता है। Now the next step is scrubbing. तो हमें हमारी बॉडी को हमेशा अच्छे से स्क्रब करना चाहिए। तो मैं यहाँ पर ले रही हूँ कॉफ़ी स्क्रब जो कि एम कैफीन का है। तो इस स्क्रब को पूरे अच्छे से बॉडी पर स्क्रब करने के बाद कुछ समय के लिए रखकर इसे हमें धो लेना है। शैम्पू यूज़ करते टाइम हमें हमेशा उसे डाइल्यूट करना चाहिए। तो शैम्पू के बाद कंडीशनर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टेप होता है जिसे बिल्कुल भी स्किप नहीं करना चाहिए। तो नहाने के बाद मैं फेस वॉश करना प्रीफर करती हूँ ताकि जो फेस पर अगर कुछ शैम्पू लगे हों तो वो अच्छे से निकल जाए और फिर उसके बाद पिंपल की समस्या बिल्कुल ना हो। तो गीले बालों को हमेशा कॉटन के टी शर्ट में ही टाई करें जिससे ना बालों की ब्रेकिंग बिल्कुल कम हो जाएगी और बाल भी अच्छे से सूखता है इससे। तो इसके बाद मैं अप्लाई करूँगी बालों में हेयर सीरम। तो इसे भी हमेशा टिप पर ही अप्लाई करें। हेयर सीरम अप्लाई करने के बाद हम फटाफट से मॉइस्चराइज़र लगाएंगे। मॉइस्चराइज़र हमारे स्किन केयर रूटीन का बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टेप होता है। ये हमारे स्किन के मॉइस्चर को अंदर से ही लॉक कर देता है। मॉइस्चराइज़र के बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप है एस तो always use S P F fifty plus जिससे स्किन को टैनिंग की समस्या बिल्कुल भी नहीं होगी। तो विंटर्स में धूप भले ही ना हो, लेकिन हार्मफुल यूवी रेसेस होती ही तो इसीलिए हमें सनस्क्रीन कभी भी मिस नहीं करना चाहिए।
हैं।
तो सनस्क्रीन अप्लाई करने के बाद मैं लगाऊँगी टेंट। तो ये टेंट मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है तो नेचुरल लुक देने के लिए मैं इसे यूज़ करती हूँ। तो टिंट को अच्छे से अप्लाई करने के बाद अब है बॉडी मॉइस्चराइजेशन का टाइम। तो मैं यहाँ पर लोटस का बॉडी मॉइस्चराइजर यूज़ कर रही हूँ, जिसमें S P F thirty five plus है। तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा है बॉडी के लिए और डी टैनिंग में भी बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है। body care के बाद तो मैं ये एक प्रिंसिपल लेके ही चलती हूँ, you should always smell good no matter where you are. तो ये प्लम का बॉडी मिस्ट अच्छे से अप्लाई करने के बाद ये हो गया मेरा संडे रूटीन खत्म। तो ये था मेरा winter Sunday routine. Now will meet in next video, till then take care, bye bye.